Hello friends, welcome to Sushma's craft and creation channel. Friends, आज हम ये पैच करना सीखेंगे। ये जीन का क्लॉथ है जो मैंने अपने किसी पुरानी जीन से निकाला है और इसको हम ऑर्डिनरी क्लॉथ के ऊपर पैच करेंगे और बहुत ही डेकोरेटिव बनाएँगे। इससे बहुत सुंदर वॉल डेकोर्स भी बनते हैं और पैचिंग के काम भी आता है। आप अपनी शर्ट्स पे, कुर्तीज के ऊपर या फिर अपनी जीन्स पे कहीं पे भी आप ऐसे बना के लगा सकते हैं, जो कि बहुत ही यूनिक लगेंगे। ये देखिए, मैंने इसके लिए एंकर के थ्रेड का इस्तेमाल करना है और नीडल नंबर सिक्स के साथ हम इसको बनाएँगे। तो मैंने ये ऑफ वाइट कलर का ही सबसे पहले थ्रेड लिया है और इसको हम देखें किस तरीके से इसके ऊपर पैचिंग करते हैं। पैचिंग करने के लिए कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। हम सबसे पहले ये देखें, पहले मैं इसको कहीं से भी शुरू करते हुए यूँ स्टिच लगाती जाऊँगी। आप इसके ऊपर एक सेट पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखें, जैसे कि मैंने ये यहाँ से कर्व लेते हुए यूँ यहाँ तक ऐसे ही स्टिचेस लेने। उसके बाद हम इसको यहाँ से रनिंग स्टिच भी कर सकते हैं। कैसे भी स्टिचेस आप अपनी चॉइस से ले सकते हैं। अब इसके साथ सेकेंड लाइन बनाते हुए हम रनिंग स्टिच फिर करेंगे।
और उसके बाद हम अपने अंदाजे से यूँ देखें, ऐसे करके एक और लाइन क्रिएट करेंगे। आप अपनी इमेजिनेशन से कुछ भी बना सकते हैं। मैं पहले रनिंग स्टिच ही कर रही हूँ, उसके बाद देखना मैं इसको बहुत ही ब्यूटीफुली फिल करते हुए और डिफरेंट कलर्स लगाते हुए इसको ब्यूटीफुल पैच बनाएँगे जो कि आप कहीं पे भी डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ पे हम कुछ लंबे स्टिचेस ले रहे हैं, ये देखें। तो ये देखें, हमने कुछ आउटलाइनिंग्स बनाई हैं, कुछ वैसे ही स्ट्रेट स्टिचेस के साथ इसको फिल किया है। अब ये जो हमने पोर्शंस बनाए हैं, इनको हम किसी भी स्टिच के साथ कैसे भी फिल कर सकते हैं जिससे ये देखने में सुंदर लगे। तो ये मैं स्ट्रेट स्टिच के साथ ही इनको भी फिल कर रही हूँ।
अब हम इस पोर्शन में कुछ और बनाते हैं। छोटे छोटे से क्रॉस स्टिचेस बनाते हैं। इसमें हम सिंपल रनिंग स्टिच कर लेंगे। अब इस लाइन के साथ साथ हम ग्रीन कलर के साथ फ्रेंच नॉट्स लगाते जाते हैं। अब ये जो हमारी स्पेस है, इसके बीच में भी हम डिफरेंट कलर के साथ फ्रेंच नॉट्स ही लगाने जा रहे हैं। ये जो एज है, यहाँ पे हम कुछ और बनाते हैं। एक फ्लावर सा बना लेते हैं स्ट्रेट स्टिच के साथ। अब हम इसके साथ साथ नॉट स्टिच बनाएँगे। तो नॉट स्टिच आपको मैंने पहले भी सिखा रखा है, आपकी जो बेसिक स्टिचेज हैं उनकी प्रैक्टिस भी हो रही है। ये देखिए, हम थोड़े से डिस्टेंस पे यूँ एक छोटा सा स्टिच लेते हैं और फिर उसके बाद इस स्टिच को उठाते हुए थ्रेड को इसके ऊपर से रोटेट करते हैं ऐसे। तो ये हमारी।
ये जो हमारी स्पेस है, इसके बीच में हम रनिंग स्टिच कर लेंगे।
वो नहीं थी मूवी जिसमें वो कौन सी पुरानी मूवी थी गोविंदा वाली जिसमें गोविंदा और संजय दत्त की।
तो देखिए, यहाँ पे भी हमने कुछ स्ट्रेट स्टिचेस लगाए हैं और उसके बाद यहाँ हम फ्रेंच नॉट के साथ भी थोड़ा वर्क करेंगे। इस लाइन को वर्क करते हुए आगे की तरफ जाएंगे। एक तो ऐसा करने से बाहर वाली लाइन अच्छे से फिनिश हो जाएगी और ये देखने में भी बहुत खूबसूरत लगेगा। अब हम इस स्पेस में छोटे छोटे से फ्लावर्स बना रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये ऑरेंज कलर से फ्लावर भी बना लिए। यहाँ पे कुछ स्पेस पे मैंने स्ट्रेट स्टिच के साथ स्टिचेस लिए, यहाँ फ्रेंच नॉट के साथ फिल किया। तो इस कॉर्नर में भी मैंने तीन लेजी डेजी के पेटल्स और साथ में फ्रेंच नॉट्स लगाकर यहाँ कंप्लीट किया। तो मैं पूरा नहीं दिखा सकती क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे ब्लैंकेट स्टिच कर रही हूँ। ये देखें, ये जो एज है इस पे मैं ब्लैंकेट स्टिच कर रही हूँ।
मैं बहुत बेसिक स्टिचेस के साथ ये वर्क कर रही हूँ। सिर्फ जो आपको अच्छा लग रहा होगा इसमें वो है मेरा कलर कॉम्बिनेशन। आप अगर कलर्स ध्यान से लगाएंगे तो आपका भी मोटिफ बहुत ही सुंदर बनेगा। और ये जो बची हुई स्पेस है यहाँ पे मैं कुछ फ्रेंच नॉट्स लगा रही हूँ। एक ही जगह पे अगर आप अलग-अलग तरह के स्टिचेस लगाते हो तो उससे इफेक्ट ज़्यादा अच्छा आता है। जैसे मैंने ब्लैंकेट स्टिच को ब्रेक कर दिया, अब हम यहाँ पे फ्रेंच नॉट्स लगा रहे हैं। ये जो एज है इसको मैं क्रॉस स्टिच के साथ फिल कर रही हूँ। कलर चेंज कर लिया है और यूं यहाँ पे क्रॉस बनाकर इस एज को फिनिश करूंगी। एज भी फिनिश हो जाएगा और आपकी एम्ब्रॉयडरी भी सुंदर बनेगी। अब इस साइड पे भी हम फ्रेंच नॉट्स लगा लेंगे। ये देखिए मैंने ये सिंगल रैप की फ्रेंच नॉट्स लगाई हैं कुछ, और ये फिलिंग्स दी हैं, और इसके साथ साथ मैंने एक स्टेम स्टिच की लाइन लगाई है। बस थोड़ा थोड़ा सा वर्क कर रही हूँ और आपको दिखाती जा रही हूँ। अब ये कॉर्नर मेरा फिनिश करने को है तो इसको मैं ब्लैंकेट स्टिच के साथ फिनिश कर रही हूँ। और ऐसा करने से आप देख सकते हैं मेरे एजेस भी बहुत अच्छे से फिनिश हो रहे हैं। कहीं से भी इनको वॉश करने पे भी खुलने का कोई स्कोप नहीं है, क्योंकि एम्ब्रॉयडरी ऐसी होनी चाहिए कि अगर आप उसको वॉश भी करें तो बिल्कुल भी ख़राब ना हो। मैं काफ़ी स्ट्रांग बनाती हूँ। प्रेसिंग के बाद या वॉशिंग के बाद खुले ना, तो इसलिए मैं यहाँ पे एक एक स्टिच और लगा रही हूँ। मैं इसके साथ साथ भी एक लाइन जो है वो स्टेम स्टिच की बना रही हूँ। ये देखिए ऐसे। यहाँ पे हम सिंगल सिंगल रैप की एक एक फ्रेंच नॉट लगाएंगे।
तो आप देख सकते हैं कि हमने इसको काफ़ी डेकोरेटिव बना लिया है। तो आप इस तरीके से आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट को एम्बेलिश कर सकते हैं। बहुत बेसिक स्टिचेस के साथ मैंने इसको बनाया है। आप इसके सुंदर सुंदर वॉल डेकोर्स बना सकते हैं। बस आप कलर कॉम्बिनेशन देख के लगाएँ जो कि वाइब्रेंट हो। हमेशा फीके कलर के साथ थोड़ा डार्क कलर लगाएँ, कंट्रास्ट में कलर्स लगाएँ तो बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। तो अगर आपको मेरा आज का ये ट्यूटोरियल अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Bye bye.